टेन से वंस को कैरी दिया तो वो बन गया टेन। टेन में टू प्लस करेंगे तो वो आ जाएगा ट्वेल्व। देखिए नेक्स्ट स्टेप में वो बन गया ट्वेल्व। फिर ट्वेल्व में से फोर माइनस किए तो हमारे पास आ गया एट। फिर यहाँ बच गया था टेन, सॉरी यहाँ बच गया था नाइन। टेन में से हमने वन कैरी कर दिया था ट्वेल्व को तो वहाँ बच गया था नाइन। नाइन में से फोर माइनस किया तो आ गया फाइव। फिर यहाँ बच गया था थ्री, it means three में से वन को माइनस किया तो बच गया टू, टू में से वन निकाले तो आ गया वन। It means इन दोनों वैल्यू को माइनस करने से हमारे पास आया one five eight. Is it clear? मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ इस क्वेश्चन को। टू में से फोर माइनस नहीं होता तो हमने पीछे वाली वैल्यू से कैरी किया तो उसकी वैल्यू ज़ीरो थी, उससे पीछे वाली वैल्यू हमने हंड्रेड से कैरी बोरो कर दिया टेंस को, फिर टेन से हमने वंस को दे दिया तो ये बन गया ट्वेल्व। ट्वेल्व में से फोर माइनस किया तो आ गया एट, यहाँ बच गया था टेन, टेन से कैरी इसको दिया तो ये बच गया था नाइन, नाइन में से फोर माइनस किया तो आ गया फाइव, फिर यहाँ बच गया था टू, टू में से वन माइनस किया तो आ गया वन। Is it clear? इसी पैटर्न से आपने अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्वेश्चन पेज नंबर फिफ्टी नाइन भी सेम इसी पैटर्न से है, आपने इसको अच्छी तरह से देखना है। Now move on your page number fifty two. Fifty two भी सेम इसी पैटर्न से है। हमने टेन हंड्रेड से टेंस को और टेन से वंस को कैरी करना है। जैसे पेज नंबर फिफ्टी टू में थाउजेंड है, थाउजेंड से हंड्रेड को कैरी किया और हंड्रेड से टेंस को और टेन से वंस को। Is it clear? In steps को आपने अच्छी तरह से देखना है, फिर आपने अपनी मैथ्स की एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। Now move on your page number fifty three. First of all write date and day. Student आपने वो डेट राइट करनी है जिस डेट पे आपने अपना काम स्टार्ट करना है। आज हमने डे एट का काम स्टार्ट करना है। हमारी एक्सरसाइज नंबर है exercise two B. First question है फिल इन द ब्लैंक्स। हमने ब्लैंक्स को फिल करना है। हमने क्वेश्चन नंबर वन है हंड्रेड माइनस एटी, हंड्रेड में से एटी को माइनस किया तो हमारे पास क्या आता है। इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपने अपनी रफ कॉपी पे इनको सॉल्व करना है। जैसे देखिए मैंने यहाँ रफ कॉपी पे इसको सॉल्व कर लिया है। हंड्रेड में से एटी को माइनस किया तो हमारे पास क्या आता है, जीरो में से जीरो माइनस किया तो आ गया जीरो, और जीरो में से एट माइनस नहीं होता, पीछे वाले से कैरी लिया तो ये बन गया टेन। It means ten में से एट को माइनस किया तो आ गया टू। It means hundred में से एटी को माइनस किया तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी। यहाँ हम लिख देंगे ट्वेंटी। हंड्रेड में से एटी को माइनस किया तो आ गया twenty. Next one six two nine में से माइनस कर दिया ट्वेंटी नाइन। इसको भी आपने अपनी रफ कॉपी पे सॉल्व करना है। सिक्स ट्वेंटी नाइन में से माइनस कर दिया ट्वेंटी नाइन, नाइन में से नाइन माइनस किया तो आ गया जीरो, टू में से टू माइनस किया तो आ गया जीरो, और सिक्स के नीचे कोई वैल्यू नहीं है तो सिक्स एज इट इज़ आ जाएगा। It mean six twenty nine में से हमने माइनस करना है ट्वेंटी नाइन, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा सिक्स हंड्रेड। सिक्स ट्वेंटी नाइन में से माइनस किया ट्वेंटी नाइन तो आंसर आ गया six hundred. Next one seven seventy minus seven hundred, seven seventy में से hundred minus seven hundred minus करना है।
इसको भी हम अपनी रफ कॉपी पे सॉल्व करते हैं। सेवन सेवेंटी में से माइनस कर दिया सेवन हंड्रेड, जीरो में से ज़ीरो माइनस किया तो आ गया ज़ीरो, सेवन में से ज़ीरो माइनस किया तो आ गया सेवन, और सेवन में से सेवन माइनस करते हैं तो आता है ज़ीरो, और ज़ीरो को हम लिखते नहीं हैं। यहाँ आ जाएगा सेवेंटी। It mean seven seventy में से जब हमने सेवन हंड्रेड माइनस किया तो वो आ गया seventy. Next one, two two six में से माइनस करना है आपने ट्वेंटी, तो इसको भी हम अपनी रफ कॉपी पे सॉल्व करेंगे। ये सारे क्वेश्चन आपने रफ कॉपी पे सॉल्व करके इनके आंसर्स फाइंड करने हैं। टू टू सिक्स में से माइनस कर दिया ट्वेंटी, सिक्स में से ज़ीरो माइनस किया तो आ गया सिक्स, टू में से टू माइनस किया तो आ गया ज़ीरो, और टू के नीचे कोई वैल्यू नहीं, it means वो टू एज इट इज़ आ जाएगा। टू ट्वेंटी सिक्स में से हमने माइनस कर दिया ट्वेंटी तो हमारे पास आ गया two zero six, two zero six. Next one, one eight nine four में से माइनस कर दिया वन सेवन सिक्स फोर, इसको भी हम अपनी रफ कॉपी पे सॉल्व करेंगे। वन एट नाइन फोर में से माइनस करना है one seven six four, four में से फोर माइनस किया तो आ गया ज़ीरो, नाइन में से सिक्स माइनस किया तो आ गया थ्री, एट में से वन, एट में से सेवन माइनस किया तो आ गया वन, और वन में से वन माइनस करेंगे तो आ जाएगा ज़ीरो, और उसको हम लिखते नहीं है। It means हमारे पास आंसर आ गया वन थर्टी। तो वन थर्टी को हम अपनी बुक पे लिख देंगे। स्टूडेंट आप सबने पेंसिल से अपनी बुक पे लिखना है, मैं यहाँ पॉइंटर से लिख रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से नज़र आ जाए। Is it clear? Next one, state whether the following are true और फॉल्स। आपने बताना है स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स हैं। जो ट्रू है उसके सामने आप टी लिख दोगे, जो फॉल्स है उसके सामने आप एफ लिख दोगे। First one, ninety subtracted from one zero nine zero is equal to thousand. आपने वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो में से नाइन्टी को माइनस करके बताना है कि थाउजेंड आता है। अगर तो थाउजेंड आता है तो यहाँ आप लिख दोगे ट्रू। तो इसको हम अपनी रफ कॉपी पे सॉल्व करते हैं। वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो में से हमने माइनस कर दिया नाइन्टी, ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस किया तो आ गया ज़ीरो, नाइन में से नाइन माइनस किया तो आ जाएगा ज़ीरो, और ये ज़ीरो एज इट इज़ आ गया और ये वन भी एज इट इज़ आ गया क्योंकि इनके नीचे कोई भी वैल्यू नहीं है। इट मीन्स वन थाउजेंड आता है तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी ट्रू। तो मैंने यहाँ लिख दिया T. Is it clear? Next one, the difference of three, three five double zero and four nine double zero is four hundred. Thirty five hundred में से फोर्टी नाइन हंड्रेड माइनस करने से हमारे पास फोर हंड्रेड आता है। अगर तो फोर हंड्रेड आता है तो हम यहाँ लिख देंगे ट्रू, और अगर नहीं आता तो हम यहाँ लिख देंगे फॉल्स। देखें फोर नाइन डबल ज़ीरो में से माइनस कर दिया three five double zero, zero में से ज़ीरो माइनस कर दिया तो आ जाएगा ज़ीरो, ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस किया तो ज़ीरो, नाइन में से फाइव माइनस किया तो आ जाएगा फोर, फोर में से थ्री माइनस किया तो आ जाएगा वन। इट मीन्स इन दोनों को माइनस करके हमारे पास आया फोर्टीन हंड्रेड। तो यहाँ हमारे पास आंसर है फोर हंड्रेड। तो ये स्टेटमेंट हमारे पास हो जाएगी फॉल्स क्योंकि हमारे पास आंसर तो फोर हंड्रेड आ ही नहीं रहा। Next one, we, we start subtraction from the right of given number. हम सब्ट्रैक्शन को हमेशा राइट नंबर से स्टार्ट करते हैं। जैसे देखें ये हमारी राइट साइड है ना, तो इसको हम हमेशा राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। इट मीन्स कि ये हमारे पास स्टेटमेंट है true.
If we take out three eight nine four from five eight double zero the result is two zero nine four. अगर हम इसमें से इस वैल्यू में से इस वैल्यू को माइनस कर देते हैं तो हमारे पास टू ज़ीरो नाइन फोर आता है। इसको हम अपनी मैथ की कॉपी, सॉरी रफ कॉपी पे सॉल्व करके देख लेते हैं। फाइव एट ज़ीरो ज़ीरो में से माइनस करना है थ्री एट नाइन फोर, तो ज़ीरो में से फोर माइनस नहीं होता, हमने वंस वाली टेंस वाली वैल्यू से कैरी करना है, तो टेंस वाली वैल्यू की तो पोजीशन पहले ही ज़ीरो है, तो हम पीछे आ जाएंगे, हंड्रेड वाली वैल्यू से कैरी करेंगे। हंड्रेड वाली वैल्यू से हमने टेंस को कैरी किया तो वो बन गया टेन, टेन से जब हमने इसको कैरी वंस को किया तो ये बन जाएगा टेन, तो यहाँ रह जाएगा नाइन, टेन में से वन को माइनस करेंगे तो बच जाएगा हमारे पास नाइन, टेन में से फोर माइनस करेंगे तो आ जाएगा सिक्स, नाइन में से नाइन माइनस करेंगे तो आ जाएगा फोर, यहाँ बच गया था सेवन, सेवन में से एट माइनस नहीं होता तो फिर हम थाउजेंड वाली वैल्यू से कैरी कर देंगे। यहाँ थाउजेंड वाली वैल्यू से जब कैरी किया तो वह बन गया सेवनटीन, सेवनटीन में से एट माइनस करेंगे तो आ जाएगा नाइन, फोर में से थ्री माइनस करेंगे तो आ जाएगा वन। इट मीन्स आंसर आ गया वन नाइन ज़ीरो सिक्स। तो यहाँ हमारे पास आंसर है two zero nine four. It means कि ये स्टेटमेंट हमारे पास फॉल्स है। Is it clear? We can subtract our five digit from number from a four digit number. हम फोर डिजिट नंबर से फाइव डिजिट नंबर को माइनस कर सकते हैं? नहीं, हम छोटी वाली वैल्यू से बड़ी वाली वैल्यू को माइनस नहीं कर सकते, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी? False. Is it clear? Hope so ये आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। Now move on your page number fifty four. First of all write date and day, then solve question number three. Select the correct answer from the given option. Question number one, take away fifteen hundred from twenty five hundred, the result is. Fifteen hundred में से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड को माइनस करना है, तो जब हम माइनस करेंगे इसको रफ कॉपी पे सॉल्व करेंगे। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में से हमने फिफ्टीन हंड्रेड को माइनस कर दिया, जीरो में से जीरो माइनस किया तो आ जाएगा जीरो, फिर जीरो में से जीरो माइनस करेंगे तो आ जाएगा जीरो, फाइव में से फाइव माइनस किया तो आ गया जीरो, टू में से वन माइनस करेंगे तो आ जाएगा वन। इट मीन्स वन थाउजेंड आता है। तो हमारे पास यहाँ वन थाउजेंड की ऑप्शन है तो हम वन थाउजेंड पे टिक कर देंगे। Next one, subtracting two hundred from the sum of twelve hundred and seven five double zero gives. इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे, इन दोनों की वैल्यूज़ को प्लस करने के बाद हमने टू हंड्रेड को उसमें से माइनस कर देना है, तो जो आंसर आएगा उस पर हम टिक कर देंगे। देखें ट्वेल्व हंड्रेड में हमने प्लस कर दिया सेवेंटी फाइव हंड्रेड, जब हमने प्लस किया तो जीरो में जीरो प्लस किया तो आ जाएगा जीरो, जीरो में जीरो प्लस किया तो आ गया जीरो, टू में फाइव प्लस किया तो आ गया सेवन, वन में सेवन प्लस किया तो आ गया एट, एट सेवन डबल जीरो में से हमने माइनस करना था टू हंड्रेड, जीरो में से जीरो माइनस किया तो आ गया जीरो, जीरो में से जीरो माइनस किया तो आ गया जीरो, सेवन में से टू माइनस किया तो आ गया फाइव, और ये एट एज इट इज़ आ जाएगा क्योंकि इसके नीचे कोई भी वैल्यू नहीं है। हमारे पास आंसर आ गया एटी फाइव हंड्रेड, तो हमारे पास एटी फाइव हंड्रेड का ऑप्शन है, मैंने यहाँ टिक कर दिया। Rana had price forty five hundred, she spend She spend price three six one three, she is left with. उसके पास मनी थी, राना के पास मनी थी फोर फाइव डबल ज़ीरो, उसने स्पेंड कर दिए थ्री सिक्स वन थ्री, तो बकाया उसके पास कितनी मनी बच गई है, तो इसको भी हम माइनस करके देखेंगे। उसके पास मनी थी फोर फाइव डबल ज़ीरो, जब हमने माइनस कर दिया थ्री सिक्स वन थ्री उसमें से, तो आंसर क्या आता है? ज़ीरो में से थ्री माइनस करना है तो ज़ीरो में से थ्री माइनस नहीं होता तो हम टेंस वाली वैल्यू से कैरी करेंगे, तो टेंस वाली वैल्यू की पोजीशन ज़ीरो है, हम कैरी करेंगे हंड्रेड वाली वैल्यू से, हंड्रेड वाली वैल्यू से इसको कैरी किया तो ये बन गया टेन, टेन से जब हमने वंस को कैरी किया तो ये बन गया टेन, यहाँ रह गया नाइन, टेन में से थ्री माइनस किया तो आ गया सेवन, नाइन में से वन माइनस किया तो आ गया एट, यहाँ बच गया था फोर, फोर में से सिक्स माइनस नहीं होता तो हम पीछे वाली वैल्यू से कैरी करेंगे, ये बन जाएगा फोर्टीन, फोर में से जब कैरी इसको दिया तो ये बन गया फोर्टीन, यहाँ रह गया थ्री, it means fourteen में से सिक्स माइनस करना है तो आ जाएगा एट, थ्री में से थ्री को माइनस किया तो आ जाएगा ज़ीरो और वो हम लिखते नहीं हैं। हमारे पास आंसर आ गया eight eight seven, it means eight eight seven पे हम टिक कर देंगे। Next one, Rafe is one three centimetre tall, Anam is one twenty seven centimetre tall, Rafe is taller than Anam by. आपने बताना है कि जो राफे है वो अनम से कितना ज़्यादा बड़ा है, तो हम राफे की सेंटीमीटर को जो है अनम से माइनस कर देंगे। तो जब हमने माइनस किया तो हम देखते हैं इसका क्या आंसर आता है। राफे जो है वो वन थर्टी सिक्स है और अनम है वन ट्वेंटी सेवन, तो सिक्स में से सेवन को माइनस करेंगे, सिक्स में से सेवन माइनस नहीं होता तो हमने पीछे वाली वैल्यू से कैरी किया, थ्री में से कैरी इसको कर दिया तो ये बन गया सिक्सटीन, सिक्सटीन में से सेवन माइनस किया तो आ गया नाइन, यहाँ बच गया टू, टू में से जीरो, टू में से टू माइनस किया तो आ गया जीरो, जीरो हम लिखते नहीं और वन में से वन माइनस किया तो आ गया जीरो और वो भी जीरो हम लिखते नहीं है। It means जो राफे है वो नाइन सेंटीमीटर टॉलर है किससे, अनम से। Next one, five eight seven two minus two one six seven is equal to, इस वैल्यू में से इस वैल्यू को माइनस करना है तो माइनस करके जो वैल्यू आएगी उस पर हम टिक कर देंगे। तो इसको भी हम अपनी मैथ्स की कॉपी पर सॉल्व करेंगे। फाइव एट सेवन टू में से माइनस कर दिया two one six seven, two में से सेवन माइनस करेंगे तो टू में से सेवन माइनस नहीं होता, हम पीछे वाली वैल्यू से कैरी करेंगे तो वो आ जाएगा यहाँ ट्वेल्व, ट्वेल्व में से सेवन माइनस किया तो आ गया फाइव, यहाँ बच गया सिक्स, सिक्स में से सिक्स माइनस किया तो आ गया जीरो, एट में से वन माइनस किया तो आ गया सेवन, फाइव में से टू माइनस किया तो आ गया three, it means three seven zero five. हमारे पास आंसर आ गया थ्री सेवन ज़ीरो फाइव, तो हम इसको टिक कर देंगे। Is it clear? Next one, subtract the following. हमारे पास सब्ट्रैक्ट के क्वेश्चन है जिसको हमें अपनी बुक पे सॉल्व करने हैं। स्टेट क्वेश्चन नंबर वन है four five eight two four two six one. First वाली वैल्यू में से सेकंड वाली वैल्यू को हमने माइनस करना है। टू में से वन को माइनस किया तो आ गया वन, एट में से सिक्स को माइनस किया तो आ गया टू, फाइव में से फोर को माइनस किया तो आ गया वन, फोर में से टू को माइनस किया तो आ गया टू। इट मीन्स इन दोनों वैल्यू को जब हमने माइनस किया तो हमारे पास आंसर आ गया two one two one. Is it clear student? Remaining question are same, आपने सेम इसी पैटर्न से अपनी बुक पे सॉल्व करने हैं। क्वेश्चन नंबर जे, के और एल आपका क्रॉस है, इसको आपने अपनी बुक पे छोटा सा क्रॉस कर देना है और ये बाकी सारे क्वेश्चन आपने अपनी बुक पे सॉल्व करने हैं। फिर आपने अपनी मैथ्स की कॉपी खोलनी है, थ्री पेजेस रेडी करने हैं, डेट एंड डे मेंशन करनी है, table of four, five and six, table of four solve करना है, table of five and table of six. आपने टेबल ऑफ फोर, फाइव और सिक्स जो है वो अपनी मैथ की कॉपी पे सॉल्व करने हैं। आप फोर का टेबल अलग पेज पे लिखेंगे, फाइव का टेबल अलग पेज पे लिखेंगे और सिक्स का टेबल अलग पेज पे लिखेंगे। तीनों टेबल्स को अलग अलग पेजेस पेजेस पे इसी तरह से इसी पैटर्न से लिखने हैं। होप सो ये लेक्चर आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते जाओ, पढ़ना है, रुकना नहीं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।